आईपियल 2020 यानि की आईपियल के 13 एडिशन के 49 मैश अब तक बीच चुके हैं और अब बचे हैं केवल 17 मैश और अभी तक हमने 20 वीच में कई बार खिलाडियों के इस साल के बने हुए रिकॉर्ड डिसकर्स करे हैं और कई बार हमने लंबे बालो वाले अमपायर के बारे में भी चर्चा करी हैं लेकिन हम चुक गए आईपियल से जुड़ी हुई कुछ रोचक कॉंट्रोवर्सी के बारे में जिन्हें देखकर फैन सपोर्टर्स कई बार हसे भी होंगे और कई बार आपने अपने फेवरेट खिलाडियों को इन कंट्रोवर्सी में पढ़ता देखकर गुसा भी किया होगा तो चलते हैं कुछ ऐसी ही कंट्रोवर्सी पर नमबर वन कॉंट्रोवर्सी जो थी इस साल में वो थी CSK और SRH के IPL के 29 मैच में जब शार्दुल ठाकूर ने वाइड बॉल फे की 19 में ओवर में तब अमपायर पॉल रफिल ने वाइट का सिगनल देने के लिए हाथ को उठाया लेकिन जब धोनी ने थोड़ा सा आखों को उन की तरफ घुमाया तो अमपायर भूल ही गए कि मानो सद्यों से किसी भी परकार की कोई वाइट कराई गई हो अब आते हैं नमबर दो पर तो नमबर दो पर सीजन के छटे मैच में RCB वर्सेज पंजाब कोली का प्रदर्शन थोड़ा ठीक नहीं था और वे दो कैच भी ऐसे में कॉमेंटरी में मौजूद गावसकर ने विराट कोली और अनुश्का के विशे में कुछ टिप पणी कर दी थी जिसे सोशल मीडिया पर इतना चलाया गया कि गावसकर को काफी आलोचना तक जहली पड़ी अब आते हैं नमबर तीन की कॉंट्रवर्सीज पर तो भाई सीजन के 26 मैच में राजस्थान के तेवतिया और हैदरबाद के खलिल के बीच आखरी ओवरों में थोड़ी तनातनी हो गई जिसके बाद S.R.H. के कप्तान डेविड वार्नर भी इस बहसबाजी में शामिल हो ग अब आते हैं नमबर चार की कॉंट्रवर्सीज पर तो भाई कॉंट्रवर्सी नमबर चार है बड़ी दिल्चस्प नाराज दिखे और दिक्कत ये थी कि राजस्तान रोयल्स के पास रिव्यू भी नहीं बचा था इसलिए टॉम डगाउट की ओर चल दिये जिसके बाद फील्ड अंपायर ने सला मशुरे के बाद फैसला थर्ड अंपायर को सौप दिया और थर्ड अंपायर ने बताया कि बाल बैट से टच ही नहीं हुई और इसके बाद टॉम करन को नॉट आउट देकर वापस डगाउट से मैदान पर बुला लिया गया तो ये थे कुछ ऐसे दिलचस्प किस से IPL 13th एडिशन के जिन्होंने क्रिकेट लवर्स को टीवी स्क्रीन से चिपकाय रखा और दड़कनों को उपर नीचे करने में थोड़ा सा अपना योगदान दिया